Hello friends, foundations of R software के कोर्स में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और आपको याद होगा कि पिछले कई लेक्चर्स में हम लोगों ने कंट्रोल स्ट्रक्चर्स के बारे में समझने की कोशिश करी है। कंट्रोल स्ट्रक्चर्स क्या होते हैं? जो हमारे प्रोग्राम को भिन्न भिन्न प्रकार से कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। इसमें से हम लोगों ने कंडीशनल एग्जीक्यूशंस के बारे में पढ़ा है और कंडीशनल एग्जीक्यूशन में हम लोगों ने कई प्रकार के जो सिंटैक्स और कमांड्स समझे थे। उसके बाद में हम लोगों ने फंक्शंस के बारे में पढ़ा, जहाँ पे हमने स्विच और विच कमांड के बारे में सीखा। आज हम उसी बात को आगे बढ़ाते हुए हम एक नए टॉपिक को सीखना शुरू करेंगे, वह है लूप। अब पहला सवाल तो यही आता है कि ये लूप हमारे क्या होते हैं और इनको हम किस जगह पर इस्तेमाल करना चाहेंगे। तो लूप का इस्तेमाल हम उस जगह पर करते हैं जहाँ पर मुझे अपने किसी कमांड्स को या प्रोग्राम को एक से ज़्यादा बार रिपीट करना होता है। तो जब भी मुझे प्रोग्राम को रिपीट करना है, हम वहाँ पे लूप का इस्तेमाल कर लेंगे। अब हमारे आर सॉफ्टवेयर में तीन प्रकार के लूप होते हैं जो बहुत ही पॉपुलर हैं। एक है फॉर लूप, वाइल लूप और एक होता है रिपीट लूप। ये जो हमारे तीन लूप्स होते हैं, इनको हम अलग-अलग कंडीशंस में इस्तेमाल करते हैं। तो इसको हम आपको इस लेक्चर में और जो हमारा अगला लेक्चर है उसमें हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे। इस लेक्चर में हम फॉर लूप की बात करेंगे और जो अगला लेक्चर उसमें से हम वाइल और रिपीट लूप की बात करेंगे। अब जब मैं यहाँ पर लूप के बारे में आपको बताने की कोशिश करता हूँ तो मुझे यह नहीं पता है कि हमारे जो स्टूडेंट्स हैं या जो हमारी ऑडियंस है, हमारे कैंडिडेट्स हैं, उसमें से कितने लोगों को लूप के बारे में मालूम है। तो इस वाले लेक्चर में मैं आपको फॉर लूप को समझाऊंगा और इसको मैं कोशिश करूंगा कि जितना भी मैं आसान तरीके से विस्तार में समझा सकूं, मैं कोशिश करूंगा। जब आपको एक बार ये लूप का कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा और लूप किस प्रकार से कार्य करते हैं ये समझ में आ जाएगा, फिर मुझे बाकी लूप को समझाना बहुत ही आसान होगा और आपके लिए भी बाकी लूप को समझना बहुत ही आसान होगा। तो अब अगर हम आपको इस लूप का कॉन्सेप्ट एक छोटे से उदाहरण के द्वारा समझाना चाहें तो हमने अपने कॉलेजेस में, स्कूल में देखा है कि हमारे स्टूडेंट्स की मार्कशीट या ग्रेड शीट बनती है। मानिए कि हमारे पास हमारी क्लास में 100 स्टूडेंट्स हैं और उन 100 स्टूडेंट्स की मुझे ग्रेड शीट बनानी है जहां पर मुझको यह लिखना है कि यह स्टूडेंट पास है और यह स्टूडेंट फेल है। तो अब हमने माना कि अगर किसी भी स्टूडेंट के हमारे 50% से ज़्यादा नंबर आते हैं तो उसको हम कह देंगे कि स्टूडेंट हमारा पास हो गया है, और अगर 50% से कम आते हैं तो हम कह देंगे कि स्टूडेंट हमारा फेल हो गया है। लेकिन हमारे पास इस कार्य को करने के दो ऑप्शंस हैं।
कि हम अपना ये वाला कमांड लिखें और ये वाला कमांड तो आपने देखा था कि जो हमारे कंट्रोल स्टेटमेंट्स होते हैं, कंडीशनल एग्जीक्यूशंस होते हैं, उसके द्वारा आप बहुत आसानी से लिख सकते हैं। तो अब हमारे पास पहला ऑप्शन तो ये है कि हमने अपना पहला स्टूडेंट लिया, पहले स्टूडेंट की जो नंबर है उसको एंटर किया एंड then उसके बाद में जो हमारा कमांड है उसको हमने एग्जीक्यूट कर दिया। और फिर से मैंने अपना दूसरा स्टूडेंट लिया और फिर से मैंने प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर दिया। हमारा आउटकम आ गया कि या तो हमारा स्टूडेंट पास हो गया है या फेल हो गया है। और इसी प्रोसेस को हमने तब तक कंटिन्यू किया एक एक करके जब तक कि हमारे सारे स्टूडेंट्स के हमारे ग्रेड शीट नहीं बन गई। अब यहाँ तो आपने सारे स्टूडेंट के जो नंबर एक एक करके दिए हैं और इस प्रोग्राम को एक एक करके एग्जीक्यूट किया है। सवाल ये है कि क्या हम इसी प्रोग्राम को सारे स्टूडेंट्स के लिए एक साथ एग्जीक्यूट कर सकते हैं? जैसे कि हमारे कक्षा में अगर 100 स्टूडेंट अगर हैं और हमारा नियम एक ही है कि 50 परसेंट के ऊपर अगर नंबर आएँगे तो स्टूडेंट पास है, नहीं तो फेल है, तो क्या हम इस प्रोग्राम को ऐसे कर सकते हैं, स्टूडेंट हमारा कि प्रोग्राम हमारा स्टूडेंट नंबर वन पे आए, टू पे आए, तीन पे आए और करते करते जितने भी हमारे स्टूडेंट्स हैं हर स्टूडेंट्स के लिए ये वाला प्रोग्राम अपने आप से एग्जीक्यूट हो जाए। तो यहाँ पे हम क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, हम उसी अपने प्रोग्राम को रिपीट करने की कोशिश कर रहे हैं और इस कार्य को करने के लिए हमारे पास ये लूप का कॉन्सेप्ट होता है। लूप हमारी सहायता करते हैं कि अगर हमारा चाहे कोई एक ही लाइन का कमांड हो या हमारा कोई प्रोग्राम हो, फंक्शन हो जिसमें हमारे एक से ज़्यादा कमांड हैं, उनको अगर हमको रिपीट करना है तो हम लूप की सहायता से उनको रिपीट कर सकते हैं। तो चलिए हम इस लेक्चर में अपने फॉर लूप के बारे में समझने की कोशिश करते हैं और हम यहाँ पे कई सारे उदाहरण लेंगे और उनके द्वारा हम आपको फॉर लूप का जो कॉन्सेप्ट है और वो किस प्रकार से कार्य करते हैं और उनका आउटपुट कैसे आता है उसको अब दिखाने की कोशिश करते हैं। चलिए, सो, आपने जैसे पहले देखा था कि हम लोग यहाँ पर कंट्रोल स्ट्रक्चर के बारे में बात कर रहे हैं और सबसे पहले मैंने कंट्रोल स्टेटमेंट की बात करी थी, जहाँ पर मैंने जो हमारे कंडीशनल एग्जीक्यूशंस होते हैं उनके बारे में बात करी थी और उसके बाद में हमने कुछ जो हमारे कंट्रोल करने के लिए फंक्शंस होते हैं, जैसे हमारा था स्विच और था विच, उसकी बात करी थी और आज हम यहाँ पर अब लूप की बात करेंगे। तो जैसे मैंने आपको लूप के बारे में तो बता दिया कि लूप का हमारा क्या कमांड होता है, क्या हमारा काम होता है, तो उसी तरीके से अब हम देखें अगर आर में तो हमारे पास जो भी किसी एक कमांड को या हमारे पास एक से ज़्यादा कमांड है उनको रिपीट करने के लिए हम लूप का इस्तेमाल करते हैं। और आर सॉफ्टवेयर में हमारे पास तीन पॉपुलर लूप हैं, फॉर लूप, वाइल लूप और रिपीट लूप, जो हमारे अलग अलग कंडीशन में काम करते हैं। और इन तीनों लूप्स के जो हमारी उपयोग है, जो उनकी उपयोगिता भी अलग अलग होती है, जो हम आपको यहाँ पर एक एक करके समझाने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले तो देखिए हम अपने इस फॉर लूप को समझने की कोशिश करते हैं।
फॉर लूप का इस्तेमाल हम वहाँ पर करेंगे जहाँ पर हमको यह पहले से मालूम हो कि हमको अपने कमांड को या प्रोग्राम को कितनी बार रिपीट करना है। ओके, जैसे उदाहरण के लिए हम कहें, अभी जो मैंने अपना उदाहरण लिया है स्टूडेंट्स का, वहाँ पे हमारे पास 100 स्टूडेंट्स हैं और हम 100 स्टूडेंट्स की ग्रेड शीट बनाना चाहते हैं, तो इसका मतलब क्या है कि हमको अपने प्रोग्राम को 100 बार रिपीट करना है। तो ऐसी कंडीशन पे हम फॉर लूप का इस्तेमाल करेंगे। ओके, अब इस फॉर लूप का देखिए जो हमारा फ्लो चार्ट कैसे होता है कि हम अपना प्रोग्राम स्टार्ट करेंगे और उसके बाद में हमको उसके लूप में एक काउंटर देना पड़ेगा जहाँ पर हमको अपने उस वैल्यू को इनिशियलाइज़ करना पड़ेगा। यह देखिए काउंटर इसी तरीके का होता है कि जैसे अगर मुझे ये पता करना है कि मैंने अपनी कार में आज के दिन कितने किलोमीटर ड्राइविंग करी, तो हम क्या करते हैं, हमारी कार में इस तरह की एक रीडिंग बटन होता है, हम इसको यहाँ पे ज़ीरो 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 कर देते हैं और उसके बाद हम अपनी कार को ड्राइव करते हैं और जब हम वापस आते हैं तो हम देख लेते हैं कि हमारी इस कार की रीडिंग क्या है। तो इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं इनिशियलाइजेशन। तो हमारा जो भी हमारा यहाँ पे काउंटर हमको एक डिफाइन करना होगा, उसको कंट्रोल करने के लिए हमको एक वेरिएबल डिफाइन करना होगा, उस वेरिएबल को हम यहाँ पे इनिशियलाइज कर देंगे। और ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपको उसको हरदम शून्य पर ही करना है, आप उसको जिस संख्या से अपने लूप को स्टार्ट करना चाहते हैं वहाँ से आप इसको कर सकते हैं। अब उसके बाद में हमारे पास जो हमारी कुछ कंडीशन होगी कि हम उस कंडीशन को देखना चाहेंगे कि अगर यह कंडीशन हमारी सही है तो हमारा क्या एग्जीक्यूशन होगा और गलत है तो क्या होना है। तो अब हमने देखा कि हमारी कंडीशन जो भी हमने दी हुई है, हमारा काउंटर आगे आता है और वो देखता है कि कंडीशन हमारी सही है, ट्रू है, तो वो, वो फिर आगे आएगा और वो जो भी हमारे लूप के अंदर इंस्ट्रक्शंस लिखे हुए हैं, कमांड्स लिखे हुए हैं, उनको एग्जीक्यूट कर देगा और उसके बाद वह उस काउंटर को एक आगे बढ़ा देगा और फिर से जो भी हमारे अगले काउंटर पर जो भी वैल्यू लिखी होगी उसके लिए हमारी ये कंडीशन फिर से टेस्ट करी जाएगी। अगर ये कंडीशन हमारी होती है ट्रू तो फिर से हमारा कंट्रोल नीचे आएगा और वो हमारे जो भी इंस्ट्रक्शंस हैं उनको रिपीट करने की कोशिश करेगा और फिर से हमारा ये काउंटर आगे बढ़ा देगा। और उसके बाद में जब हमारी कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, गलत हो जाएगी, तब ये कंट्रोल बाहर आ जाएगा और ये प्रोग्राम को रोक देगा। ये फ्लो चार्ट को अगर आप उसी उदाहरण से समझने की कोशिश करें कि अगर हमको अपने स्टूडेंट्स की ग्रेड शीट तैयार करनी है जहाँ पे मुझको लिखना है कि हमारा स्टूडेंट पास हो गया है कि फेल हो गया है, तो सबसे पहले हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। अपना जो भी काउंटर है इसको हम ज़ीरो पर कर देंगे। जो भी हमारी कंडीशन हमारी होगी, और यहाँ पर हमको साथ ही ये भी कहना पड़ेगा कि हमारे पास यहाँ पे टोटल 100 स्टूडेंट्स हैं।
राइट। उसके बाद में हम कंडीशन देखेंगे कि उस स्टूडेंट के जो नंबर हैं वो हमारे 50 से कम हैं या 50 से ज़्यादा हैं, उसकी बेसिस पर ये हमारा जो भी प्रिंट करना है, स्टूडेंट पास हो गया है या फेल हो गया है, उसको करेगा। और उसके बाद ये फिर अगले काउंटर पर आ जाएगा। अगले काउंटर पर आने का मतलब है पहले इसने जो भी हमारा पहले नंबर पे स्टूडेंट लिया हुआ है उसका रिकॉर्ड देखा है, अब यह दूसरे नंबर पे लिखे हुए स्टूडेंट का रिकॉर्ड चेक करेगा और फिर से इसी कंडीशन को चेक करेगा और जो भी इसका आउटकम आएगा उसके अनुसार वो ग्रेड शीट में प्रिंट कर देगा कि स्टूडेंट पास हुआ है कि फेल हुआ है। उसके बाद ये हमारा स्टूडेंट नंबर थ्री पर आ जाएगा और ये प्रोसेस हमारी कब तक चलती रहेगी जब तक कि हमारे 100 स्टूडेंट का रिकॉर्ड प्रिंट नहीं हो जाता है। और जैसे ही ये हमारा 100 के बाद अर्थात एक सौ इक्कीसवें पर आएगा, वहाँ पे उसको कुछ नहीं मिलेगा, कंडीशन हमारी फॉल्स हो जाएगी और हमारा प्रोग्राम वहाँ पे समाप्त हो जाएगा। तो यह फॉर लूप हमारा देखिए इस प्रकार से कार्य करता है। और हमारे आर सॉफ्टवेयर में इस फॉर लूप का जो कमांड है वो कुछ इस प्रकार से है कि सबसे पहले हम लिखेंगे फॉर और इसके आगे हम पैरेंथेसिस में लिखेंगे नेम इन वेक्टर। ये नेम क्या है? ये हमारा एक वेरिएबल है जो हमारा इस वेक्टर के अंदर जो वैल्यूज़ दी हुई हैं उनको कंट्रोल करेगा। ये वैल्यूज़ क्या है कि यह वेरिएबल इस वेक्टर के अंदर जिन जिन वैल्यूज़ पर आपको लूप को एग्जीक्यूट करना है ये उनकी इंफॉर्मेशन देगा और जो भी यहाँ से इनपुट मिलेगा वह उसको इसके आगे हमारे पास जो भी कमांड्स हैं उनको हम कर्ली ब्रैकेट के अंदर लिख देंगे, उन कमांड्स को ये एग्जीक्यूट कर देगा। और इसका देखिए हमारा स्ट्रक्चर क्या होगा, फॉर पेरेंथेसिस में लिखा हमने वो जो वेरिएबल का नाम और उसके बाद हमको लिखना है इन और उसके बाद में वह वेक्टर लिखना है जो हमारा इनपुट वेरिएबल्स को कंट्रोल करेगा। ये हमारा कोई एक डेटा वेक्टर भी हो सकता है, कोई हमारा एक सीक्वेंस भी हो सकता है, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। और उसके बाद कर्ली ब्रैकेट लिखना है जहाँ पर हमारे सारे कमांड्स लिखने हैं, राइट। और ये जो हमारा नेम के अंदर वेरिएबल है, ये हमारे इस वेक्टर के अंदर जो भी वेरिएबल दिए है उसको ये सीक्वेंशियली लेता है, अर्थात एक के बाद एक लेगा। अब उसके बाद में हम जरा सा एक छोटा सा आपको उदाहरण लेते हैं और इस उदाहरण के द्वारा हम आपको दिखाने की कोशिश करते हैं कि ये हमारा किस प्रकार से कार्य करेगा। ये बहुत ही छोटा सा उदाहरण है, बहुत ही आसान सा। अब अगर मान लीजिए हमारा उद्देश्य है कि हमको एक से लेकर के पाँच तक की जो संख्याएं हैं इनका हमको स्क्वायर प्रिंट करना है, तो हमने यहाँ पे अपना कमांड लिखा फॉर एफ ओ आर और इस पेरेंथेसिस में हमने लिखा आई इन वन कोलन फाइव। तो देखिए ये हमारा क्या है, ये हमारा कंट्रोलिंग वेरिएबल है।
ये कंट्रोल क्या चीज़ कर रहा है? ये हमारा, ये जो वैल्यूज़ दी हुई हैं, ये हमारा वेक्टर है और और इस वेक्टर के अंदर जो भी वैल्यूज़ दी हुई हैं इनको कंट्रोल करता है। और साथ ही में हमको यहाँ पे लिखना है जो इसका पैटर्न है वो ये है आई इन I N और उसके बाद में जो भी वैल्यूज़ दी हैं। अब जब ये वैल्यूज़ आ जाती हैं तो जो भी वैल्यूज़ यहाँ से आएंगी उनको हमको स्क्वायर करके प्रिंट कराना है। तो यह कमांड मैंने इस कर्ली ब्रैकेट के अंदर दे दिया और यहाँ पे कमांड लिख दिया प्रिंट और पैरेंथेसिस में लिख दिया आई स्क्वायर। ये आई कहाँ से आ रहा है? ये देखिए, ये आपका कंट्रोलिंग वेरिएबल है। तो आई ये जो भी वैल्यू लेगा वो यहाँ पर स्क्वायर होकर प्रिंट हो जाएगी। तो अब अगर आप इस फॉर लूप की जो कार्य करने की प्रणाली है, तो कार्य शैली को आप अगर देखना की कोशिश करिए तो कुछ इस तरह की आएगी वो। यहाँ पर हमारे पास आई की पांच वैल्यूज़ हैं, एक, दो, तीन, चार और पाँच। तो सबसे पहले ये जो हमारा आई है, ये हमारा I equal to one लेगा, जो भी ये पहली वैल्यू है। और पहली वैल्यू यहाँ से लेने के बाद ये ये हमारा इस कर्ली ब्रैकेट के अंदर आ जाएगा और यहाँ पे कर देगा प्रिंट वन स्क्वायर और उत्तर आपको मिल जाएगा एक। इसके बाद ये हमारा वन से उठ करके दो पर आएगा और ले लेगा I equal to to और उसके बाद जो हमारे कर्ली ब्रैकेट के अंदर कमांड लिखा हुआ है प्रिंट टू स्क्वायर, उसको एग्जीक्यूट करेगा और आपको उत्तर दे देगा चार। इसके बाद ये जो हमारा काउंटर है, आई की वैल्यू हमारे दो से उठ करके जो भी अगली वैल्यू है तीसरी पोजीशन पर, जो हमारी वैल्यू है यहाँ पे तीन, तो ये उसको एज्यूम करेगा I equal to three. और यहाँ पर ये फिर कर्ली ब्रैकेट के अंदर जो कमांड लिखा हुआ है प्रिंट थ्री स्क्वायर, ये इसको प्रिंट कर देगा, एग्जीक्यूट कर देगा और ये प्रिंट कर देगा यहाँ पे नाइन। इसके बाद में ये हमारा जो भी अगला वैल्यू है चार, ये यहाँ पर आएगा और ये यहाँ पर लेगा I equal to four और यहाँ पे फिर ये आगे आने के बाद में जो भी हमारा कमांड दिया हुआ है प्रिंट फोर स्क्वायर, इसकी वैल्यू आ जाएगी सोलह, इसको ये प्रिंट कर देगा। इसके बाद अब ये चार के बाद ये वैल्यू लेगा पाँच, तो I equal to लेगा पाँच और ये यहाँ पर प्रिंट जो भी हमारा कर्ली ब्रैकेट में कमांड दिए हुए हैं उनको एग्जीक्यूट कर देगा प्रिंट फाइव स्क्वायर और ये वैल्यू आपको दे देगा पच्चीस। इसके बाद में अब ये आगे आएगा। तो अगर मान लीजिए यहाँ पर I equal to six लिखा होता तो उसको एग्जीक्यूट करता, लेकिन यहाँ पे कुछ भी नहीं है, there is no value, इस तरह की कोई वैल्यू नहीं है, तो ये यहाँ पर रुक जाएगा और ये प्रोग्राम को टर्मिनेट कर देगा।
राइट। तो अब देखिए ये जो आपका आउटपुट आया है one four nine sixteen twenty five, देखिए यही तो आपको यहाँ पर दिया हुआ है। तो देखिए ये जो आपका फॉर लूप है ये इस प्रकार से कार्य करता है। अब जैसा मैंने आपको बताया कि यहाँ पर आपने जैसे दिया है वन कोलन फाइव, तो उसमें से सारी वैल्यूज़ हम हमारी एक दो तीन चार पाँच हैं। इसके अलावा आप अगर कोई और अगर वैल्यू लेना चाहें उसको भी आप ले सकते हैं। तो देखिए हम उसी उदाहरण को फिर से करते हैं और हमने यहाँ पे one two three four five जो हमारी एक कंटिन्यूएशन में सीक्वेंस में ना वैल्यू हो करके मैंने यहाँ पे चार वैल्यू ली हैं सी कमांड के द्वारा डेटा वेक्टर कमांड के अंदर, और चार वैल्यू हमारी हैं टू फोर सिक्स सेवन। तो अब ऐसी कंडीशन में देखिए हमारा क्या होगा, ये हमारा आई जो है सबसे पहले हमारा पहली वैल्यू लेगा आई इक्वल टू टू, और उसके बाद में ये कमांड हमारा जो भी करली ब्रैकेट के अंदर कमांड दिया हुआ है प्रिंट आई स्क्वायर, इसको प्रिंट कर देगा टू स्क्वायर। और फिर ये यहाँ से जो भी अगली वैल्यू है फोर, आई इक्वल टू फोर लेगा और ये फोर स्क्वायर को प्रिंट कर देगा। इसके बाद ये जो अगली वैल्यू है छः, इसको लेगा आई इक्वल टू सिक्स और यहाँ पे ये सिक्स स्क्वायर को प्रिंट कर देगा। और उसके बाद ये अगली वैल्यू लेगा सात, तो आई इक्वल टू सेवन और ये सेवन स्क्वायर को ये प्रिंट कर देगा। तो देखिए ये जो वैल्यू आपकी आती है two square, four square, six square, seven square, यही आपको देखिए यहाँ पर आउटकम मिल जाएगा जो आप यहाँ पे करने की कोशिश कर रहे हैं। तो जो आपको मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये जो भी हमारा कंट्रोलिंग वेरिएबल है आई, ये हमारे इस डेटा वेक्टर के अंदर जो भी हमारी आवश्यकता होती है उसके अनुसार यह उन वैल्यूज़ को ले लेता है। अब हम चलिए ज़रा इन कमांड को आपको आर कंसोल में करके दिखा देते हैं, सो that कि आपको ये थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आना चाहिए कि आप कर सकते हैं। अब इसके अलावा देखिए हम क्या करते हैं, जहाँ पे मैंने दिया था I equal to one two three four five, यहाँ पर हम देते हैं two comma four comma six comma seven और फिर से देखिए एग्जीक्यूट करते हैं तो देखिए आपको ये उत्तर मिल गया, राइट। तो देखा आपने कि इस फॉर कमांड को आर सॉफ्टवेयर में एग्जीक्यूट करना बहुत ही आसान काम है और इसमें कोई बहुत ऐसी दिक्कत नहीं आती है अगर आपने कमांड को सही तरीके से लिखा हुआ है। अब हम आपको यहाँ पर एक और उदाहरण देना चाहते हैं और इस उदाहरण में आपको हम ये बताना चाहते हैं कि जैसे ये जो पिछला उदाहरण लिया है, यहाँ पे आपका कमांड खाली एक ही लाइन में आ गया है और यहाँ पे खाली एक ही जो कमांड है जो आपको एग्जीक्यूट करना है प्रिंट। अब हम आपको यहाँ पर एक ऐसा उदाहरण देना चाहते हैं जहाँ पर हमारे पास एक से ज़्यादा कमांड हैं जिनको हम इस्तेमाल करना चाहते हैं। एक से ज़्यादा कमांड को इस्तेमाल करने के लिए हमारे पास एक बेहतर तरीका होता है कि हम इसका एक प्रोग्राम लिख दें।
और इस प्रोग्राम को हम अपने आर सॉफ्टवेयर में कहते हैं function, F U N C T I O N. लेकिन एक हमारी समस्या यह है कि अभी तक मैंने आपको इस फंक्शन के बारे में नहीं बताया है। ये फंक्शन बिल्कुल उसी तरीके से है जैसे कि हम बाकी अपने सॉफ्टवेयर में कोई प्रोग्राम लिखते हैं। और इस प्रोग्राम को लिखने के लिए हमको इसी प्रकार से लिखना होता है कि सबसे पहले हम लिखेंगे F U N C T I O N और उसके बाद पैरेंथेसिस में हम अपने जो भी इनपुट वेरिएबल्स को लिख देंगे और उसके बाद में हम इसको कर्ली ब्रैकेट के अंदर जो भी अपने कमांड्स हैं उनको हम दे सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर मैंने एक ही कर्ली ब्रैकेट का नाम दे दिया वन। इसके अंदर हमको जो भी कुछ एग्जीक्यूट करना है उसको हम यहाँ इसके अंदर एग्जीक्यूट कर सकते हैं। ये जो फंक्शन है और हम आर में कैसे प्रोग्राम लिखते हैं, ये वाला टॉपिक हम आपको लूप के बाद समझाएंगे। और ये तो देखिए मैंने आपसे पहले कहा था कि जिस प्रकार से हम लोगों ने फैसला किया है कि हम इस कोर्स को समझने की कोशिश करेंगे वो है उदाहरण के द्वारा। तो हम अगर कोई भी उदाहरण लेंगे तो उसमें हमारे पास कुछ कमांड्स ऐसे होंगे जो हमने अभी तक सीख लिए हैं और कुछ कमांड हमारे ऐसे होंगे जो हम आगे आने वाले लेक्चर्स में सीखेंगे। तो देखिए यहाँ पर ये कुछ ऐसी ही सिचुएशन हमारी है कि फंक्शन के बारे में अभी हमने सीखा नहीं है, लेकिन हम उसको इस्तेमाल करने जा रहे हैं। लेकिन मैं आपको ये एश्योर करता हूँ कि यहाँ पे कोई ऐसा मैं बहुत बड़ा कार्य नहीं करने वाला हूँ और ये बहुत छोटी सी बात है और इसको ये किस प्रकार से कार्य करेगा ये मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँगा। और ये तो देखिए जब तक कि मैं आपकी सहायता नहीं करूँगा और आप हमारी सहायता नहीं करेंगे, इस कोर्स में एक दूसरे के लिए समझना और समझाना कठिन होगा। तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप अभी ये जो फंक्शन का कमांड है आप उसको ऐसे ही समझ लीजिए और जो हमारा आगे वाला लेक्चर होगा लूप के बाद उसमें से हम आपको फंक्शन के बारे में बताने की कोशिश करेंगे। तो अब देखिए हमारे हम यहाँ पे क्या करना चाहते हैं कि हमारे पास एक कुछ हमारे पास ये वैल्यूज़ हैं two four six eight ten twelve, इनको मैंने एक डेटा वेक्टर x के अंदर स्टोर कर दिया है। और हम यह चाहते हैं कि इस x वेक्टर में जो भी वैल्यूज़ है इसको अगर हम दो से डिवाइड करते हैं और उसकी वैल्यू अगर तीन से बड़ी आती है तो हमको ये पता करना है कि इस डेटा वेक्टर में इस प्रकार की कितनी ऐसी वैल्यू है जिनको हम दो से डिवाइड करने के बाद में उनका मान तीन से ज़्यादा आता है। अर्थात अगर हम कहें कि जैसे कि मान लीजिए अगर हम कहें कि एक वैल्यू यहाँ पर है आठ, तो आठ को अगर हम दो से डिवाइड करते हैं तो क्या उत्तर आएगा चार, ये हमारा तीन से ज़्यादा है। उसी प्रकार से आपका हो जाएगा दस और बारह, दस और बारह को भी आप अगर दो से भाग देंगे तो इसकी वैल्यू तीन से ज़्यादा आएगी। तो यहाँ पे आपके पास तीन वैल्यूज़ ऐसी हैं जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई करती हैं और ये तीन वैल्यू हैं टू फोर सिक्स, जिनको आप अगर दो से डिवाइड करेंगे, जैसे उदाहरण के लिए दो डिवाइडेड बाई दो, ये आपको हो जाएगा एक और ये हमारा तीन से छोटा होता है। तो इसका मतलब ये है कि हम अगर ऐसे नंबर की संख्या चाहते हैं अपने डेटा वेक्टर में जिनको हम दो से डिवाइड करें और उनका मान तीन से ज़्यादा आ जाए। ये बहुत छोटा सा कार्य है, आ, लेकिन हमारा ऑब्जेक्टिव है कि हम इसको, इसको फॉर लूप में कैसे करेंगे ये हम आपको यहाँ पे करके दिखाना चाहते हैं। तो इस कार्य को करने के लिए पहले मुझे काउंटिंग के लिए कुछ इंतज़ाम करना होगा, क्योंकि मुझको काउंटिंग करनी है कि कौन सा नंबर हमारा, जो हमारा आउटकम है वो हमारा तीन से ज़्यादा होगा, कौन सा हमारा तीन से छोटा होगा। तो उसके लिए मैंने एक यहाँ पर वेरिएबल डिफाइन कर दिया काउंट। ये हमारा काउंटर है और इसके द्वारा हम अपने जो भी आउटकम्स को हम काउंट करने की कोशिश करेंगे और इसको हम कोई भी यहाँ पे नाम दे सकते हैं। मैंने यहाँ पे दिया हुआ है नाम काउंट, आप यहाँ पे कुछ और भी कर सकते हैं। अब इसके बाद आपको पता है कि हमको कार्य क्या करना है। हमको कार्य यह करना है कि अगर हमारी संख्या को दो से भाग देने के बाद में वह वैल्यू अगर तीन से ज़्यादा आती है तभी हमको उसको कंसीडर करना है। अर्थात हम यहाँ पे इफ़ लूप का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पे लिखा इफ़ जो हमारी वैल्यू है वो हमारी तीन से ज़्यादा है कि नहीं, इसको मुझे क्रॉस चेक करना है। अब ये कौन सी वैल्यू होगी और हमारे पास वैल्यू यहाँ पे एक तो नहीं, हमारे पास यहाँ पे टोटल छः वैल्यूज़ हैं, दो चार छः आठ दस बारह। और हम ये चाहते हैं कि हम ऐसा प्रोग्राम लिखें कि इस डेटा वेक्टर में से ये हर एक वैल्यू को कंसीडर कर ले और हर एक वैल्यू के ऊपर ये वाली कंडीशन लगाए और उसके बाद में हमारे पास ऐसी जितनी भी वैल्यू आ जाए जिनका मान तीन से ज़्यादा होता है उनकी संख्या बता दे। तो उसके लिए हम यहाँ पे एक फॉर लूप लगा देते हैं। तो हम लिख दिया फॉर और यहाँ पर हमने पैरेंथेसिस में एक वेरिएबल डिफाइन किया जो हमारा एक कंट्रोलिंग वेरिएबल है और ये हमारी x के अंदर जो वैल्यूज़ हैं उनको ये कंट्रोल करेगा। तो इस कंट्रोलिंग वेरिएबल का नाम मैंने दे दिया x वैल। आप यहाँ पे कुछ भी दे सकते हैं। अब हमने कहा कि ये जो हमारी वैल्यू है x वैल, ये अगर हमारी इस वैल्यू को अगर हम दो से डिवाइड करते हैं और यह वैल्यू अगर हमारी तीन आती है तो इसके हमारे पास दो ऑप्शन आएंगे, ट्रू और फॉल्स। तो अगर ये वैल्यू सही आएगी तो आपको पता है कि इफ़ कंडीशन के द्वारा एग्जीक्यूट हो जाएगी और अगर गलत आएगी तो एग्जीक्यूट नहीं होगी। तो उस कंडीशन को एग्जीक्यूट करने के लिए हमने यहाँ पे लिख दिया, हमारी कंडीशन क्या है जो हम एग्जीक्यूट करना चाहते हैं, count is equal to count plus one. अर्थात कि अगर ये वैल्यू तीन से बड़ी आती है तो जो हमारा काउंट है वो हमारा काउंट प्लस वन से रिप्लेस हो जाएगा। और उसके बाद में हमने ये जो भी कुछ हमने अपना ये फॉर लूप के अंदर दिया हुआ है, ये देखिए मैंने इसको एक कर्ली ब्रैकेट के अंदर बंद कर दिया है। ये हमारा हो गया कर्ली ब्रैकेट नंबर दो और पहले हमारा क्या था, कर्ली नंबर ब्रैकेट नंबर वन, देखिए ये राइट। उसके बाद में जो हमारा वेरिएबल है एक्स वैल, ये हमारी एक्स के अंदर की सारी वैल्यूज़ को ले लेगा। उसके बाद ये काउंटर हमारा बाहर आ जाएगा और ये प्रिंट कर देगा क्या, जो भी हमारे काउंट वेरिएबल की वैल्यू आई है। ओके, और इसके बाद में अगर हम इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करना चाहेंगे आर कंसोल पे, तो हमको इसका जो प्रोग्राम का जो नाम है, फंक्शन का नाम है E X C O U N T X count, ये मुझे यहाँ पर लिखना होगा एक्स काउंट और पैरेंथेसिस में लिखना होगा एक्स, राइट। उसके बाद में ये देखिए हमको उत्तर दे देगा तीन। तो अब जरा से हम इस फंक्शन को देखने की कोशिश करते हैं कि क्या करता है। सो, सबसे पहले आप ये देखिए, अगर यहाँ पे एक्स वैल में कौन कौन सी वैल्यूज हैं, दो, चार, छः, आठ, दस और बारह।
राइट। अब ये यहाँ पे क्या करेगा, ये इफ़ कंडीशन को इस्तेमाल करेगा और ये एक्स वैल की पहली वैल्यू लेगा, x val equal to two, और ये डिफाइन करेगा टू अपॉन टू, क्या ये तीन से ज़्यादा है, उत्तर आ जाएगा फॉल्स। तो ये क्या कर देगा, जो हमारा काउंट है इसकी हमारी इनिशियल वैल्यू क्या है, ज़ीरो, तो इसको ये ज़ीरो रहने देगा क्योंकि यहाँ पे कंडीशन हमारी एग्जीक्यूट ही नहीं होगी। अब इसके बाद ये एक्स वैल हमारा जो भी अगली वैल्यू है ये उसको लेगा और अगली वैल्यू हमारी क्या है, x val equal to four, तो फोर अपॉन टू क्या हो जाएगा, ये क्या तीन से बड़ी कंडीशन है, नहीं, ये तो गलत है, फॉल्स है, तो फिर से हमारा जो काउंट है ये हमारा शून्य पर रहेगा। उसके बाद में फोर से हमारा जो काउंटर है जो भी एक्स वैल में हमारी अगली वैल्यू है वहाँ पर आएगा। अगली वैल्यू क्या है हमारी छः, तो एक्स वैल हो जाएगा छः। अब six divided by two is greater than three, ये कंडीशन भी है फॉल्स, तो काउंट आपका जो आपने इनिशियल वैल्यू ली थी वहीं से ज़ीरो रहेगा क्योंकि पहले भी आपका ज़ीरो था। अब उसके बाद में आप जो भी यहाँ पर अगली वैल्यू है छः से आपने ले ली आठ, तो अब आपकी वैल्यू क्या होगी, x value is equal to आठ। अब एट डिवाइडेड बाई टू क्या ये तीन से बड़ी है, तो एट डिवाइडेड बाई टू आपका हो गया फोर और फोर तीन से बड़ा है, तो यह कंडीशन हमारी हो गई ट्रू। तो काउंट आपका क्या हो गया, ये आपका काउंट प्लस वन हो गया। तो ये पहली वैल्यू हमारी क्या थी ज़ीरो, तो ज़ीरो प्लस वन हो गया और काउंट की वैल्यू क्या आ गई वन। इसके बाद में देखिए क्या करेगा, जो आठ के बाद में जो भी एक्स वैल में अगली वैल्यू है इसको लेने की कोशिश करेगा, ये क्या हो जाएगा x val is equal to ten, और फिर क्या हो जाएगा ये यहाँ पे देगा टेन अपॉन टू, क्या ये हमारा तीन से बड़ा है, उत्तर आएगा यस ट्रू। तो काउंट हमारा क्या हो जाएगा, जो हमारा काउंट पहले आया है ये one, one plus one equal to two. और फाइनली ये क्या करेगा, फाइनली तो फिर ये आपने जो भी दस के बाद में अगली वैल्यू दी हुई है x val is equal to twelve, ये उसको लेगा और फिर से चेक करेगा ट्वेल्व अपॉन टू क्या ये तीन से बड़ा है, उत्तर आएगा ट्रू। और उसके बाद ये फिर कर देगा count is equal to two plus one equal to three, और देखिए यही थ्री आपको यहाँ पर दिया हुआ है। तो आपने देखा कि इस फॉर लूप को हमने फंक्शन के अंदर किस प्रकार से इस्तेमाल किया है। ओके, और अब यहाँ पे दो कमांड को यूज़ करना चाहते थे कि पहले हमारा इफ़ कंडीशन हो और इसके बाद में हम उसको प्रिंट करें। तो इस प्रोग्राम को आपको आर सॉफ्टवेयर में करने के पहले हम आपको एक प्रोग्राम और दिखाना चाहते हैं और हम जहाँ पर आपको ये बताना चाहते हैं कि हम फॉर लूप के अंदर भी फॉर लूप को इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि एक मैंने कोई लिखा फॉर लूप यहाँ पर और उसके अंदर हमने लिख दिया एक और यहाँ पे फॉर लूप, इसको हम कह सकते हैं ये हमारा फॉर लूप नंबर है वन और ये हमारा है फॉर लूप नंबर टू। तो जैसे ही हमारा कंट्रोल आएगा, ये कंट्रोल हमारा आपको ये समझना है कि अंदर से बाहर की ओर कार्य करेगा। मतलब कि जैसे ही हमारा कंट्रोल प्रोग्राम का अंदर आएगा प्रोग्राम में, ये हमारा लूप वन की जो पहली वैल्यू है उसको लेगा और फिर ये लूप टू के अंदर आएगा और लूप टू की ये सारी की सारी वैल्यूज़ पर अपने प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करेगा और उसके बाद ये फिर से लूप टू की अगली वैल्यू लेगा और फिर से ये लूप वन की दूसरी वैल्यू लेने के बाद में लूप टू की सारी सारी वैल्यूज़ को फिर से एग्जीक्यूट करेगा। तो ये हमारे पास सुविधा होती है फॉर लूप के अंदर कि हम फॉर लूप के अंदर भी हम फॉर लूप का इस्तेमाल कर सकते हैं और ये हमारे दो से ज़्यादा फॉर लूप भी हो सकते हैं। और जो इनका ऑपरेशन भी इसी प्रकार से होता है कि जो जो भी हमारा कर्ली ब्रैकेट में लिखा हुआ है वो हमारे सारे सारे ऑपरेशंस एग्जीक्यूट होंगे। तो इसी बात को चलिए हम आपको एक छोटे से उदाहरण के द्वारा समझाने की कोशिश करते हैं। हम यहाँ पे दो डेटा वेक्टर लेते हैं, एक लेते हैं चाइल्ड और लेते हैं स्वीट। तो चाइल्ड के अंदर हमारे तीन बच्चे हैं, चाइल्ड वन, चाइल्ड टू और चाइल्ड थ्री, उनके हमने नाम दिए हैं। और स्वीट के अंदर हमारे पास तीन तरह की स्वीट्स हैं, एक है स्वीट वन, स्वीट टू और स्वीट थ्री। अब देखिए यहाँ पे चाइल्ड और स्वीट का जो डेटा है उसको कंट्रोल करने के लिए मैंने यहाँ पे दो कंट्रोलिंग वेरिएबल डिफाइन किए। एक हमने लिया x और एक लिया y। तो x जो हमारा है ये हमारा चाइल्ड को कंट्रोल करेगा और y हमारा स्वीट को कंट्रोल करेगा, राइट। अब इसमें से देखिए हम क्या करना चाहते हैं। हम यह करना चाहते हैं कि हम चाइल्ड और स्वीट के हमारे जितने भी डेटा वैल्यूज़ हैं उनके कॉम्बिनेशन को आपस में पेस्ट करके हम उसको प्रिंट करना चाहते हैं। जैसे कि हमारा यहाँ पे प्रिंट हो जाए चाइल्ड वन और उसके साथ में प्रिंट हो जाए स्वीट स्वीट वन, उसके बाद में चाइल्ड वन के साथ में जो हमारा अगला ऑप्शन है स्वीट टू, ये हमारा प्रिंट हो जाए। उसी प्रकार से हमारा अंत में यहाँ पे चाइल्ड नंबर जो भी है थ्री और उसके साथ में स्वीट थ्री हमारा प्रिंट हो जाए। तो इस कार्य को करने के लिए हमारे पास एक कमांड होता है पेस्ट। तो पेस्ट के बारे में अभी हमने बात नहीं करी, लेकिन आगे आने वाले लेक्चर्स में हम इसकी बात करेंगे और जैसे इसका नाम है उससे आपको इसका जो कार्य है समझ में आ जाएगा। पेस्ट माने चिपकाना, अर्थात ये हमारे दोनों वेरिएबल्स की जो वैल्यूज़ को आपस में पेस्ट करके हम इसको प्रिंट करना चाहते हैं। तो अब यह देखिए ये किस प्रकार से कार्य करेगा। देखिए चाइल्ड के अंदर आपके पास तीन वैल्यू हैं, एक, दो और तीन, child one, child two, child three. और स्वीट के अंदर आपकी कितनी वैल्यूज हैं, एक, दो और तीन, स्वीट वन, स्वीट टू और स्वीट थ्री। तो यह जो हमारा प्रोग्राम है इसमें से आप अगर ध्यान दीजिए तो सबसे पहले मैंने अपना फॉर लूप लिखा। ये हमारा चाइल्ड के अंदर जो तीन वैल्यूज़ हैं उनको ये एक्स के द्वारा कंट्रोल करेगा और जो भी हमने यहाँ पर इस कर्ली ब्रैकेट के अंदर, इसको हम दे देते हैं कर्ली ब्रैकेट नंबर वन, इसके अंदर हमारा जो भी प्रोग्राम लिखा हुआ है, जो भी हमारा कमांड लिखा हुआ है, ये उसको एग्जीक्यूट करने की कोशिश करेगा। तो इसके बाद हमने देखिए फॉर लूप के अंदर मैंने यहाँ पे एक और फॉर लूप दे दिया, ये फॉर, और यहाँ पे हमारा है ये वेरिएबल वाई जो हमारा स्वीट की जो वैल्यूज़ को कंट्रोल कर रहा है। और उसके बाद हम क्या करना चाहते हैं कि जो भी हमारा कमांड हम एग्जीक्यूट करना चाहते हैं उसको मैंने यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट में दे दिया और इस कर्ली ब्रैकेट का नाम मैंने दे दिया दो। तो अब ये देखिए क्या करेगा, ये इसके अंदर आएगा और यहाँ पे जो भी कमांड दिया हुआ है यह उसको एग्जीक्यूट करेगा। और ये कब तक एग्जीक्यूट करता रहेगा, जब तक कि इस सीट में हमारी तीनों वैल्यूज़ के ऊपर कार्य ख़त्म ना हो जाए। और फिर ये हमारा अंदर से बाहर की ओर जाएगा और फिर ये हमारा जो भी चाइल्ड, जो हमारा वेरिएबल है एक्स, उसके अंदर जो हमारी तीन वैल्यूज़ हैं child one, child two, child three, इनको लेने की एक एक करके कोशिश करेगा। तो इस कार्य को अगर हम अपने आर सॉफ्टवेयर में करते हैं तो देखिए यहाँ पर आपको कुछ ऐसा आउटकम दिखाई पड़ेगा। यहाँ पर हम आपको ज़रा सा इसको समझाने की कोशिश करते हैं कि ये किस प्रकार से कार्य कर रहा है। तो देखिए सबसे पहला तो आपने लिखा है line for x in child. तो चाइल्ड में आपके पास तीन ऑप्शन थे, चाइल्ड वन, चाइल्ड टू और चाइल्ड थ्री। और उसके बाद आपका है फॉर वाई इन स्वीट, तो वाई के अंदर आपके पास कौन से वेरिएबल हैं, स्वीट वन, स्वीट टू और स्वीट थ्री। अब इसके बाद में जैसा मैंने बताया कि ये जब आपके फॉर लूप के अंदर फॉर लूप होता है तो इसका हमारा जो कार्य है ये अंदर से बाहर की ओर होता है। तो ये सबसे पहले क्या करेगा, ये जो जो भी हमारी x के अंदर पहली वैल्यू है चाइल्ड वन उसको लेगा और फिर उसके बाद ये हमारा लूप आगे आएगा और ये y के अंदर जो भी हमारी पहली वैल्यू है उसको लेगा स्वीट वन और उसको ये यहाँ पे प्रिंट कर देगा। फिर उसके बाद में चूंकि हमारा y का लूप x के लूप के अंदर दिया हुआ है तो सबसे पहले ये y की जो बाकी वैल्यूज़ हैं स्वीट वन, स्वीट टू और स्वीट थ्री उनको कंसीडर करेगा। और साथ में लेकिन ये हमारा चूंकि पहले x equal to child one को ले चुका है तो यहाँ पर x equal to child one he continue करता रहेगा। और यही देखिए आउटपुट आपको यहाँ पर दिया हुआ है। और ये कार्य होने के बाद में फिर ये क्या करेगा, x equal to जो हमारा x में दूसरी वैल्यू दी हुई है चाइल्ड टू, ये उसको लेगा और फिर ये y के अंदर आएगा और y से जो वैल्यू पहले नंबर पे दी है स्वीट वन उसको पिकअप करेगा। उसके बाद y के अंदर जितनी भी वैल्यूज़ दी हैं sweet one, sweet two, sweet three, उनको ये पिकअप करेगा और उनको एग्जीक्यूट करेगा, लेकिन साथ में जो x की वैल्यू हमारी चाइल्ड टू ही रहेगी। और उसके बाद में फाइनली फिर ये हमारा y equal to, फिर हमारा ये हमारा x equal to ले लेगा चाइल्ड थ्री और उसके बाद में y के अंदर आएगा और y के अंदर वैल्यू लेगा y equal to sweet one, y equal to sweet two, और y equal to sweet three और साथ में जो इसने वैल्यू पहले x की ली हुई है ये उसको फिक्स रखेगा और देखिए आपको ये आउटकम यहाँ पर मिल जाएंगे। तो आपने देखा कि इसके जो फंक्शनिंग होती है, जिस प्रकार से फॉर लूप कार्य करता है, ये बहुत ही आसान काम है और ये बहुत कठिन नहीं है। और ये इसका एक स्क्रीनशॉट भी है कि जब आप इसको आर पे आप एग्जीक्यूट करेंगे तो आपको इस प्रकार से दिखाई देगा। तो चलिए सबसे पहले हम आगे बढ़ने के पहले हम आपको इन दोनों प्रोग्राम्स को आर में करके दिखा देते हैं और मुझे पूरा भरोसा है कि आपको ये बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। हम इस प्रोग्राम को यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं जिससे कि हमारे यहाँ पे टाइम बच जाएगा। और देखिए मैंने इसको यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अब इस प्रोग्राम को अगर हमको एग्जीक्यूट करना है तो हमको ये जो एक्स काउंट का जो नाम है ये मुझको यहाँ पे टाइप करना होगा और यहाँ पे हम पैरेंथेसिस में जो हमारा इनपुट है एक्स हम उसको देने की कोशिश करेंगे। तो देखिए इसने आपको उत्तर दे दिया तीन। और इसी प्रकार से आप अगर जो आपका अगला प्रोग्राम है ये वाला जहाँ पे आप इस चाइल्ड और स्वीट के बारे में एग्जीक्यूशन करना चाहते हैं, आप इसमें चाइल्ड स्वीट को आप डेटा ले लीजिए और इस प्रोग्राम को मैंने कॉपी कर लिया और अब इसको देखिए हम आर सॉफ्टवेयर में जब हम पेस्ट करते हैं तो देखिए ये मुझको इस प्रकार का आउटकम दे देता है। तो ये देखिए यहाँ पे आउटकम निकालना तो बहुत ही आसान है, लेकिन ये आउटकम किस प्रकार से आ रहा है ये समझना बहुत ही आवश्यक है और यही मैंने कोशिश करी है आपको समझाने की। अब जब हम अपने इस लूप में कार्य कर रहे हैं तो हमारे पास इसमें भिन्न-भिन्न तरह की कंडीशंस आती हैं जहाँ पर हमको भिन्न-भिन्न प्रकार के कार्य करने होते हैं। तो उन कार्यों को करने के लिए हमारे पास कुछ स्पेसिफिक कमांड्स होते हैं, उसके बारे में हम यहाँ पे आपको एक एक करके समझाने की कोशिश करते हैं। तो पहला कमांड हम जो आपको बताना चाहते हैं वो है break, B R E A K. जैसा आपको ब्रेक का मतलब क्या होता है, बीच में फोड़ देना या बीच में रोक देना, राइट। कैसे कि हम गाड़ी में ब्रेक लगाते हैं तो हम जैसे गाड़ी में ब्रेक लगाते हैं गाड़ी हमारी वहीं पर रुक जाती है। तो अगर हमने अपने लूप को स्टार्ट कर दिया है और अगर हम लूप को उसके बिना कंप्लीट हुए हम उसको बीच में रोकना चाहते हैं तो वहाँ के तो इस कार्य को करने के लिए हम ब्रेक कमांड का यूज़ करते हैं। जैसा कि आपने अभी देखा कि जो भी हमारा कंट्रोलिंग वेरिएबल होता है, हमारे डेटा वेक्टर के अंदर जितनी भी वैल्यूज़ होती हैं वह एक एक करके सारी सारी वैल्यूज़ को इस्तेमाल करता है और इस फॉर लूप को एग्जीक्यूट करता है। लेकिन अगर हम ये चाहते हैं कि उस डेटा वेक्टर में कुछ ऐसी वैल्यू है जहाँ तक कार्य करने के बाद में हमारा फॉर लूप वहाँ पे रुक जाए, तो उसके लिए हमको यहाँ पे ब्रेक कमांड का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो देखिए इस ब्रेक कमांड को ज़रा सा हम आपको उदाहरण लेकर के समझाने की कोशिश करते हैं। मैंने एक यहाँ पे डेटा वेक्टर लिया ड्रिंक, और उस ड्रिंक में मैंने चार वैल्यू लिए, कॉफ़ी, लेमोनेड, टी और जूस। ये सारे हमारे कैरेक्टर्स हैं तो उनको मैंने डबल कोट्स में लिखा हुआ है। अब हम सिर्फ इतना चाहते हैं कि कॉफ़ी, लेमोनेड, टी और जूस इनको हम प्रिंट करना चाहते हैं। लेकिन हम साथ में ये भी चाहते हैं कि अगर हम प्रिंट कमांड फॉर लूप के द्वारा देंगे तो कमांड हमारा पहले कॉफ़ी पे आएगा, फिर लेमोनेड पे आएगा, फिर टी पे आएगा, उसके बाद जूस पे आएगा। और हम ये चाहते हैं कि जैसी कमांड हमारा टी पर आए, ये प्रोग्राम हमारा यहाँ पे रुक जाए। तो ये कार्य कैसे किया जाए? इस कार्य को करने के लिए हम ब्रेक कमांड का इस्तेमाल करते हैं। किस प्रकार से करते हैं ये देखिए, हम आपको एक उदाहरण के द्वारा समझाने की कोशिश करते हैं। तो देखिए, यहाँ पर मैंने अपना लूप लिखा फॉर एक्स इन ड्रिंक। तो ड्रिंक की जो वैल्यूज़ कहाँ से आएंगी, ये जो आपका वेक्टर है। और x क्या करेगा, ये हमारा एक एक करके ड्रिंक की वैल्यूज़ को लेगा। और हम क्या चाहते हैं कि if x is exactly equal to, अर्थात ये हमारा लॉजिकल ऑपरेटर है, इक्वल टू टी, then उसके बाद में ब्रेक। ओके, तो यहाँ पे ये हमको जो भी कमांड देना है, चूँकि मैंने if command लिया है तो इसके साथ में जो भी हमको कमांड देना है ये मैंने इस कर्ली ब्रैकेट नंबर एक के अंदर यहाँ पे दे दिया। अब ये कार इसको अपने ड्रिंक वेक्टर के अंदर जितनी भी वैल्यूज़ हैं हर वैल्यू के लिए करना है। तो मैंने यहाँ पे फॉर लूप का इस्तेमाल किया और मैंने जो भी यहाँ पे हमको अपना कमांड एग्जीक्यूट करना है इसको मैंने एक कर्ली ब्रैकेट नंबर दो के द्वारा दे दिया। और इसमें से है क्या कि ये हमारा जब जहाँ पे हमारा ब्रेक हो जाएगा वहाँ तक हमारी जितनी भी वैल्यूज़ x की आई हैं वो हमारी यहाँ पे प्रिंट हो जाएं। तो देखिए, आप इसका अगर उत्तर लिखेंगे तो क्या होगा कि जो जो हमारा x है ये हमारी कॉफ़ी में पहली वैल्यू लेगा, जैसे x इक्वल टू कॉफ़ी में ये पहली वैल्यू लेगा और उसके बाद में इसको प्रिंट कर देगा। इसके बाद में क्या होगा, ये हमारा जो भी हमारा x है, ये हमारा जो अगली वैल्यू है लेमोनेड वहाँ पर आएगा और उसके बाद ये इस लेमोनेड की वैल्यू को प्रिंट कर देगा। इसके बाद में क्या होगा, जो हमारा वेरिएबल है ये हमारा x जो हमारा थर्ड वैल्यू है डेटा वेक्टर में वहाँ पर आएगा और वहाँ पे लिखा हुआ है x इक्वल टू टी। तो यहाँ पे हमारे कमांड आ गया ब्रेक, तो यहाँ पे रोक देगा प्रोग्राम को। और उसके साथ में जो इसने यहाँ पे ये कॉफ़ी और लेमोनेड को को स्टोर किया है ये वैल्यू यहाँ पे हमको प्रिंट द्वारा बता देगा। तो आपने देखा कि ब्रेक के थ्रू आप अपने इस प्रोग्राम को, इस लूप को कहीं पर ऐसी जगह पे रोक सकते हैं जहाँ पर आपकी इच्छा हो। अब इस ब्रेक कमांड के साथ में हमारे पास एक और कमांड होता है नेक्स्ट। नेक्स्ट का मतलब क्या होता है, अगला। अर्थात कि जैसे आपने देखा कि जब भी हम अपना फॉर लूप करेंगे तो फॉर लूप में जो भी हमारा कंट्रोलिंग वेरिएबल है वह हमारा उस डेटा वेक्टर के अंदर जितनी भी वैल्यूज़ दी हुई हैं उनको एक एक करके यूज़ करेगा और अपने उस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर देगा। लेकिन अगर हम ऐसा चाहते हैं कि हमारा जो प्रोग्राम है वह उस कंट्रोलिंग वेरिएबल की जो कुछ पर्टिकुलर वैल्यूज़ हैं वहाँ पर कार्य ना करे, अर्थात उनको छोड़ दे और छोड़ करके आगे जो हमारी वैल्यूज़ दी हैं उनको पिकअप कर ले। तो यह कार्य को करने के लिए हमारे पास कमांड होता है नेक्स्ट, NEXT, और इसके द्वारा हमारा जो, जो भी वैल्यू होगी वो स्किप हो जाएगी। और ख़ास बात यह है कि हमारा प्रोग्राम नहीं वहाँ पे रुक जाएगा, लेकिन प्रोग्राम हमारा आगे कार्य करता रहेगा और प्रोग्राम हमारा जब हमारा सारी सारी वैल्यूज़ ख़त्म हो जाएंगी उसके बाद रुकेगा। तो जैसा अभी मैंने ये जो उदाहरण आपको करके दिखाया हुआ है, इसी उदाहरण में हम आपको आ, ये इस कमांड का इस्तेमाल करके दिखाते हैं। और अगर आप ये मान लीजिए कि आप इसी प्रोग्राम को लिखना चाहते हैं कि आपने जो भी ड्रिंक के अंदर वैल्यूज़ ली हैं उनको प्रिंट करना चाहते हैं, आप सारी वैल्यूज़ को प्रिंट करना चाहते हैं, लेकिन आप लेमोनेड को प्रिंट नहीं करना चाहते हैं। ओके, तो आपने यहाँ पे अपना जो, जो पहले वाला प्रोग्राम था उसी में आपने ब्रेक की जगह लिख दिया नेक्स्ट। तो क्या होगा, आपने यहाँ पे लिखा for loop for x in drink, और जो भी इसके आगे है आपने इस कर्ली ब्रैकेट नंबर वन के अंदर लिख दिया। इसके बाद में आप आगे आते हो और आपने यहाँ पे कंडीशन लिख दी if x is exactly equal to lemonade, then क्या करना है, जो भी करना है इसको आपने इस कर्ली ब्रैकेट नंबर दो के अंदर लिख दिया। आपने यहाँ पे लिख दिया नेक्स्ट, राइट। और उसके बाद में ये हमारा जो भी प्रोग्राम है, जो भी वैल्यूज़ आएंगी उनको प्रिंट कर देगा। तो अब ज़रा अगर समझने की कोशिश करिए तो यह प्रोग्राम किस प्रकार से कार्य करेगा। जो भी हमारा x यहाँ से वैल्यू लेगा और ये हमारे इस ड्रिंक वेक्टर की पहली वैल्यू को लेगा कॉफ़ी, और कॉफ़ी को ये कर देगा print x equal to coffee, और ये कॉफ़ी को यहाँ पे कर देगा प्रिंट। फिर उसके बाद ये क्या करेगा, कॉफ़ी के बाद में जो भी अगली वैल्यू है लेमोनेड, ये उसको देखेगा। अब यहाँ पे उसने देखा कि ये तो x equal to lemonade पर कमांड है नेक्स्ट, तो अर्थात ये उसको प्रिंट नहीं करेगा। और उसके बाद ये जो हमारी इसकी आगे की वैल्यूज़ दी हुई हैं x equal to T और x equal to juice, ये इनको और इनको ले लेगा और इनको ये यहाँ पर प्रिंट कर देगा दोनों वैल्यूज़ को। और देखिए आपको आउटकम कुछ इस प्रकार का मिल जाएगा।
तो आपने देखा कि इसको भी एग्जीक्यूट करना बहुत ही आसान है। और इसी में अगर मान लीजिए आपने यहाँ पर इसको जो अपने प्रोग्राम को कहा कि लेमोनेड को इस्तेमाल मत करो, अब अगर हम मान लीजिए लेमोनेड की जगह कहते हैं कि टी को इस्तेमाल मत करो, अर्थात टी की वैल्यू जहाँ पे आती है आप उसको स्किप कर जाओ, तो हम क्या करेंगे, जो भी हमारा प्रोग्राम है इसमें से खाली जहाँ पे हमने लिखा था पहले x equal to lemonade, वहाँ पे हम कर देंगे x equal to T. अब देखिए ये हमारा प्रोग्राम बिल्कुल ऐसी कार्य करेगा। ये हमारा x में से पहली वैल्यू को लेगा कॉफ़ी, यहाँ पे कोई समस्या नहीं है तो ये यहाँ पर ये कॉफ़ी को प्रिंट कर देगा। उसके बाद ये जो भी हमारी x की अगली वैल्यू है लेमोनेड, ये उसको लेगा, यहाँ पे कोई समस्या नहीं है तो ये इसको लेमोनेड को यहाँ पे प्रिंट कर देगा। उसके बाद ये थर्ड वैल्यू में ये आएगा टी, तो टी में आपने कहा कि अगर ये यहाँ पे x की वैल्यू टी आती है देन आपको यूज़ करना है नेक्स्ट, तो ये इसको स्किप कर देगा। और इसके बाद में ये जो भी हमारी अंतिम वैल्यू है जूस यहाँ पर आएगा, यहाँ पर x equal to T हमारा गलत हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा, तो ये हमारी इस वैल्यू जूस को यहाँ पर प्रिंट कर देगा। तो आपने देखा कि यहाँ पर इस प्रकार से ये यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा और ये इसका देखिए स्क्रीनशॉट भी है। तो चलिए हम आपको ज़रा सा इसको आर कंसोल में करके भी दिखाते हैं सो that कि आपको ये बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा, राइट। तो अब हमने देखिए यहाँ पे इस अपने इस अपना इन कमांड्स को कॉपी कर लेते हैं जिससे हमारा टाइम बच जाएगा। और देखिए मैंने इनको यहाँ पे पेस्ट किया तो आपने देखा कि आपने यहाँ पे कहा था कि अगर x की वैल्यू t है तो इसको यहाँ पे ब्रेक कर दो, तो जहाँ पे था t वहाँ पे उसने ब्रेक कर दिया और इसने आपको कॉफ़ी और लेमनेड को यहाँ पर दे दिया, राइट। उसी प्रकार से आप जब अपने इस कमांड को भी N E X T next command को भी यूज़ करना चाहें तो आप ये देखते हैं कि कि जब आपने कहा कि जब हमारा x आता है लेमोनेड, आप उसको स्किप कर दो, तो उसने देखिए लेमोनेड को स्किप कर दिया और बाकी जो तीन वाली थी कॉफ़ी, टी और जूस, इसको उसने यहाँ पर प्रिंट कर दिया। और अगर आप अपने इसमें लेमोनेड की जगह को आप अगर यहाँ पर आप टी को अगर आप स्किप करना चाहते हो तो आपको देखिए इसी वेरिएबल में जो आपका है ड्रिंक, इसके अंदर आपने कर दिया x equal to T उसी प्रोग्राम में, तो आपको देखिए यहाँ पे टी स्किप हो गया और कॉफ़ी, लेमोनेड और जूस मिल गया, राइट। तो चलिए अब हम इस प्रोग्राम में रुकते हैं इस लेक्चर में। और आपने देखा कि ये हमारा कमांड तो मैंने एक ही इस्तेमाल किया और साथ में उसके जो भी हमारे हेल्पिंग कमांड्स होते हैं उसके बारे में बताया और इसका ऑपरेशन बहुत ही आसान था। लेकिन यह लेक्चर थोड़ा सा लंबा था इसीलिए क्योंकि मैंने अपनी पूरी कोशिश करी कि मैं आपको आसान से आसान भाषा में और इसको जितना विस्तार से हो सके मैं आपको समझा दूं, क्योंकि हमारे पास कुछ हमारे स्टूडेंट या कैंडिडेट ऐसे भी होंगे जो शायद लूप के बारे में पहली बार समझ रहे होंगे। तो मैंने कोशिश करी कि फॉर लूप की सहायता से हम आपको हमारा लूप किस प्रकार से कार्य करता है ये मैं आपको समझाने की कोशिश करूं।
और इसीलिए मैंने यहाँ पे कई उदाहरण लिए हैं और उसको मैंने विस्तार से समझाने की कोशिश करी। अगर आपको इस लूप की फंक्शनिंग समझ में आ जाएगी तो जो हमारे आगे आने वाले लूप हैं जिनके बारे में हम बात करेंगे वाइल और रिपीट, उनको समझना बहुत ही आसान हो जाएगा क्योंकि उनकी फंक्शनिंग भी इसी तरह से मिलती जुलती होती है। तो हम आपसे यही अब रिक्वेस्ट करेंगे कि आप इस फॉर लूप को ज़रा समझने की कोशिश करिए, छोटे-छोटे आप उदाहरण अपनी ओर से लेने की कोशिश करिए और देखिए कि आपको किस प्रकार का आउटकम चाहिए और उसको जब आप फॉर लूप में लिखने की कोशिश करते हैं तो क्या आपको वही आउटकम मिल रहा है। वैसे उदाहरण के लिए मैंने यहाँ पे जब दो लूप्स की बात करी कि फॉर लूप के अंदर फॉर लूप है, तो मैंने वहाँ पे दोनों फॉर लूप में मैंने उसमें समान डेटा वैल्यू ली थी तीन तीन। आप किसी में लीजिए दो, किसी में लीजिए तीन, और फिर देखिए क्या होता है। उसके अलावा आप अगर चाहें तो दो से ज़्यादा भी फॉर लूप आप, आप ले सकते हैं और उसमें से देखिए क्या होता है। आपने यहाँ पे नेक्स्ट और की, की बात करी, मैंने वहाँ पे खाली एक ही वैल्यू ली है। आप उसमें से अगर एक डेटा वेक्टर में दो वैल्यू को लेने की कोशिश करिए, देखिए क्या होता है। तो आप इन चीज़ों की प्रैक्टिस करिए और हम आपको अगले लेक्चर में वाइल और रिपीट लूप के बारे में बताने फिर से आएंगे। तब तक के लिए गुड बाय।